Good morning students, how are you? I hope you are fine, fit and healthy. तो आज हम पढ़ने वाले हैं वर्णमाला। अब तो आपको याद हो ही गया होगा वर्णमाला किसे कहते हैं। चलिए मैं एक बार फिर से बता देती हूँ। आ से लेकर ज्ञा तक हम जितने भी अक्षर पढ़ते हैं वो सब क्या होते हैं बेटा? वर्णमाला। ओके, यस। तो सबसे पहले हमने क्या पढ़ा था? आ से लेकर आहा तक, जिसमें छोटा आ से लेकर औ तक क्या होते हैं बेटू? स्वर, है ना। बताया था मैंने आप सबको कि छोटा आ से लेकर और औ औरत तक क्या होता है बेटा? स्वर। और उसके बाद हमने रीड किया था का से कबूतर, का से कबूतर से लेकर ना तक, का कबूतर से लेकर ना नल तक हमने पिछली वीडियो में पढ़ा था, जिसे हम क्या बोलते हैं? व्यंजन। याद हो गया ना आप सबको कि स्वर और व्यंजन किसे कहते हैं? तो आज हम पढ़ेंगे उसके आगे के व्यंजन पा पतंग से। ठीक है बेटा, चलिए तो स्टार्ट करते हैं। तो आज हम पढ़ने वाले हैं पा से पतंग से लेकर ज्ञा ज्ञानी तक वर्णमाला, जिन्हें हम क्या बोलते हैं बेटा? व्यंजन। क्या पढ़ेंगे? व्यंजन। कल हमने रीड किया था का कबूतर से लेकर ना नल तक किया था ना, ये भी व्यंजन है। का से लेकर और ज्ञा ज्ञानी तक व्यंजन होते हैं। तो कल हमने रीड किया था का से लेकर ना तक। आज हम रीड करेंगे पा पतंग से लेकर ज्ञा ज्ञानी तक। तो चलिए शुरू करते हैं। पा से पतंग, पा से पतंग। अब आप सोच रहे होंगे कि पतंग तो दिख नहीं रही, और पा से क्या होता है किसी को पता है? आप पानी पीते हैं तो पा से क्या हो गया? पा से पानी, पा से पानी। देखा, हम रोज पानी पीते हैं फिर भी हमें नहीं पता था कि पा से पानी होता है, है ना। चलिए मेरे साथ बोलिए, पा से पानी। और ये देखिए, ये कौन आ गया? पा से पानी। कौन है ये? मैं हूँ पा। पा, पा से पानी। फा से फल, फा से फल, फा, फा से फल। फल तो सब खाते होंगे, अनार, सेब, केला, अंगूर, संतरा सब खाते हैं ना हम। फा से फल। और ये देखिए, ये कौन आ गया?
फ। मैं हूँ फ। फ से फल। Very good students. आगे हम पढ़ेंगे बा से बतख। अभी तक हमने क्या रीड किया था बेटा? बा से बतख। लेकिन अब हम क्या पढ़ने वाले हैं? देखिए इसमें कौन है? एक छोटा बच्चा है। तो बा से क्या होता है बेटा? बा से बच्चा, बा से बच्चा। अब हमारी क्लास बड़ी हो गई है तो हमें और भी चीज़ें नई नई सीखना होंगी, है ना। बा से बच्चा, बा से बच्चा। और ये देखिए आ गया ब। मेरे साथ बोलिए ब। बा से बच्चा, भा से भालू, भा से भालू, भा से भालू। अब भा से भालू तो हमने बार बार पढ़ा है, है ना। कितना बड़ा बड़ा भालू होता है। और ये देखिए जंप करते करते कौन आ गया? भ। भ, भा से भालू। माँ से मछली, माँ से मछली। मछली तो सबने देखी होगी, जिसे हम फिश कहते हैं, है ना। माँ से मछली। और देखिए ये जंप करते करते माँ, कौन है ये बेटा? माँ। माँ से मछली। या से यज्ञ। अभी तक हमने क्या पढ़ा था? या से यज्ञ। लेकिन आज हम क्या पढ़ने वाले हैं? या से योगा। आपने टीवी पर अक्सर देखा होगा, छोटे बड़े सब लोग योगा करते हैं, करते हैं ना। किसी किसी के घर में मम्मी पापा भी योगा करते हैं। तो उसे ये भी या से होता है, या से यज्ञ, या से योगा। जैसे कि ये छोटी सी गर्ल कर रही है ना, ये स्टेप्स कर रही है, इनको हम क्या बोलते हैं बेटा? योगा। या से योगा। और ये देखिए हमारे पास कौन आ गया? या। या से योगा। मैं हूँ या। रा से रथ। अभी तक हमने क्या पढ़ा था? रा से रथ। और रा से और क्या होता है? रंग। रंग तो आप यूज़ करते ही हैं, कलर करने के लिए करते हैं ना, जब आप पेंटिंग बनाते हैं। Very good. तो रा से रंग, देखिए कितने सुंदर सुंदर कलर हैं, रंग हैं। रा से रंग। और ये देखिए कौन है? रा से रंग। मैं हूँ रा। ला से लट्टू, ला से लट्टू। लट्टू सबने चलाया है? आता है आपको चलाना? हाँ आता होगा। ला से लट्टू, जिसमें डोरी बांध के उसको घुमाया जाता है। और ये देखिए हमारे पास कौन आ गया? ल। ला से लट्टू।
वा से वन। वा से वन पढ़ा है ना हमने, पर वा से और क्या होता है? वा से विद्यार्थी। जैसे कि आप एक विद्यार्थी हैं, जो भी बच्चे स्कूल में पढ़ने आते हैं वो सब कौन होते हैं? विद्यार्थी। तो वा से विद्यार्थी। इस इस शब्द को बोलने में आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है, तो आप धीरे धीरे बोलिएगा, ओके। वा से विद्यार्थी, मेरे साथ धीरे धीरे बोलिए, वा से विद्यार्थी। और ये देखिए हमारे पास कौन है? वा। व से विद्यार्थी। व से वन भी होता है, ऐसा नहीं कि वन नहीं होता। वा से वन, वा से विद्यार्थी। श से शेर। कौन है ये? श से शेर। शेर तो सबने देखा होगा, है ना? हाँ, श से शेर, डेंजर वाला शेर। श से शेर। श से, ये कौन सा सा है? श शेर। श से, श से शेर। इसके बाद श से षटकोण। श से षटकोण। श से षटकोण। देखिए कौन है? श से षटकोण। स से सेब, जिससे हमने हर बार क्या पढ़ा है? सा से सपेरा। और आज हम क्या पढ़ेंगे? हम हर बार क्या पढ़ते हैं? सा से सपेरा, सा से सपेरा, लेकिन आज हम नई एक चीज पढ़ेंगे, सा से सेब। अब आप सोच रहे होंगे ये तो एप्पल है और मैम सेब बोल रही हैं। अरे भाई, एप्पल को ही तो सेब बोलते हैं ना। सा से सेब, जिसे हम इंग्लिश में एप्पल बोलते हैं। हा से हिरन। हा से हिरन। देखिए ये कौन है? ह। हा से हिरन, वेरी गुड। छ से क्षत्रिय। आपने अक्सर टीवी में देखा होगा कि लोग धनुष बाण चलाते हैं, देखा है ना? उन्हें हम क्या बोलते हैं? क्षत्रिय। छ से क्षत्रिय, छ से क्षत्रिय। और देखिए ये कौन है? छ। मेरे साथ बोलिए सब बच्चे, छ। छ से क्षत्रिय। त्र से त्रिशूल। त्रिशूल देखा है आपने? हाँ, मंदिर में देखा होगा ना, भगवान की मूर्ति के सामने। हाँ, त्र से त्रिशूल। और ये देखिए कौन आ गया? त्र से त्रिशूल। मैं हूँ त्र।
आपको धीरे धीरे स्पीक करना है। त्र, त्र से त्रिशूल, ज्ञा से ज्ञानी, ज्ञा से ज्ञानी। ज्ञानी कौन होता है आपको पता है? ज्ञानी जो हमें ज्ञान देते हैं, जो हमें पढ़ाते हैं, हमें सिखाते हैं। और ज्ञानी कोई भी हो सकता है, मम्मा, टीचर, कोई भी ज्ञानी हो सकता है। ज्ञा से ज्ञानी। और ये देखिए कौन आ गया हमारे पास? ज्ञा। मैं हूँ ज्ञा, ज्ञा से ज्ञानी। वेरी गुड स्टूडेंट्स। तो देखा आज हमने रीड किए कौन से व्यंजन? पा पतंग से लेके ज्ञा ज्ञानी तक हमने व्यंजन रीड किए, पढ़े। उसके व्यंजन शुरू कहाँ से होते हैं बेटा? का कबूतर से लेकर ज्ञा ज्ञानी तक व्यंजन होते हैं। यह बात आपको अच्छे से याद करनी है। Okay students, bye bye, stay home, be safe.